हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करेंगे एक्सट्रैक्शन ऑफ डीएनए। डीएनए को फर्स्ट टाइम आइसोलेट किया था फ्रेडरिक मैशन ने इन द ईयर 1869। रिक्वायरमेंट्स आपको चाहिए banana as a source of DNA. आप बनाना की जगह पे पपाया भी ले सकते हो, मैंने लिया है बनाना। नेक्स्ट है सॉल्ट, सोडियम, ये पॉजिटिवली चार्ज्ड है और डीएनए फॉस्फेट की वजह से नेगेटिव चार्ज्ड है। सॉल्ट डीएनए को न्यूट्रलाइज करता है और वाटर में लेस सॉल्युबल रखता है। प्रोटीन्स डीएनए को बाउंड होता है तो सॉल्ट प्रोटीन्स को अलग करता है और वाटर में डिसॉल्व करता है। लिक्विड सोप या डिटर्जेंट डीएनए सेल में न्यूक्लियस में होता है। डीएनए को अलग करने के लिए सेल मेम्ब्रेन को डिसॉल्व करना है। सेल मेम्ब्रेन में लिपोप्रोटीन्स होते हैं, तो लिक्विड सोप जिसमें एंजाइम्स होते हैं वो लिपोप्रोटीन्स को डिसॉल्व करते हैं, तो इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं लिक्विड सोप या डिटर्जेंट। चिल्ड इथेनॉल या फिर आइसोप्रोपिल अल्कोहल। चिल्ड इथेनॉल ये प्रोटीन्स को एक्वियस सॉल्यूशन में डिसॉल्व करता है, तो प्रोटीन्स अल्कोहल में प्रेसिपिटेट नहीं होता। चिल्ड इथेनॉल डीएनए को प्रेसिपिटेट करता है जिससे डीएनए विजिबल होता है। फिर फिल्टर चाहिए, तो अब सबसे पहले हमको बनाना को लेना है और इसे कट करना है। आधा बनाना काफ़ी है फॉर डीएनए एक्सट्रैक्शन। फिर हमें चाहिए मोटर और पेस्टल, अभी जो भी अवेलेबल है मैंने उससे यूज़ किया। अब बनाने को पील्ड ऑफ करना है और इस बनाने को आपको कट करना है छोटे-छोटे पीसेस में। जब आप नाइफ यूज़ करते हो तो प्लीज़ टेक केयर, या फिर आप स्पून से भी पीसेस कर सकते हो। अभी इसमें कुछ वाटर ऐड करना है और इसे स्मैश करना है। Within 2-3 minutes banana smash हो जाता है और बन जाता है स्लरी। तो अब देख सकते हो यह है बनाना स्लरी। अब स्लरी को आपको फिल्टर करना है।
तो आप देखोगे नीचे फिल्ट्रेट इकट्ठा हो जाता है। तो ये है फिल्ट्रेट। एक ग्लास लीजिए या फिर बीकर लीजिए, इसमें हाफ स्पून सॉल्ट डालना है, वाटर ऐड करना है और कुछ लिक्विड सोप ऐड करना है। फिर आप इसे स्टर करो जब तक सॉल्ट डिज़ोल्व नहीं होता। अब फिल्ट्रेट को आपको ऐड करना है और अराउंड थ्री टू फाइव मिनट्स आपको स्टर करना है ताकि जो डीएनए सेल में है वो अलग हो जाए। अभी टेस्ट ट्यूब में आपको लेना है three to four M L chilled ethyl alcohol. तो आप देख सकते हो हमने टेस्ट ट्यूब में चिल्ड इथाइल अल्कोहल लिया है और इसमें ऐड करना है सॉल्यूशन जिसमें फिल्ट्रेट, लिक्विड सोप और सॉल्ट है, और ये आपको इक्वल अमाउंट में ही ऐड करना है। तो जैसे ही ये सॉल्यूशन ऐड करेंगे यहाँ पे डीएनए प्रेसिपिटेट हो जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे डीएनए प्रेसिपिटेट हुआ ऊपर की लेयर में। तो चिल्ड अल्कोहल की वजह से डीएनए प्रेसिपिटेट होता है और यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर की तरफ डीएनए प्रेसिपिटेट हो चुका है। और यहाँ पे भी आप प्रेसिपिटेटेड डीएनए देख सकते हो। तो ये है डीएनए।